हेलो एवरीवन, आज हम सीखेंगे कि आप किसी भी एंगल को कैसे कंस्ट्रक्ट करते हो, यानी using compass आप एंगल कैसे बनाते हो। तो हमारे पास कुछ angles हैं जो आप पॉसिबली compass से बना सकते हो, बाकी सारे angles जो हैं वो compass से नहीं बन सकते। उसका रीज़न आज आपको समझ आ जाएगा। तो हम स्टार्ट करते हैं फर्स्ट अपने एंगल से, एंगल 60 डिग्री। ठीक है, सबसे पहले मैं आपको 60 डिग्री बनाना सिखाऊंगी। तो आपको क्या करना है, एक लाइन बनानी है जिसके ऊपर आप एंगल बनाओगे। तो ये है आपकी रे, क्योंकि इसका एक एंड पॉइंट है और एक पॉइंट ऐसा है जिसमें एरो होती है। ठीक है, तो यहाँ से आपको 60 डिग्री बनाना है। तो क्या करोगे आप, सबसे पहले आप अपना compass ओपन करो। ठीक है, कितना भी रेडियस में ओपन कर सकते हो जिसको यूज़ करने में आप कंफर्टेबल हो। ठीक है, आप यहाँ पे इसके वर्टेक्स पे एंड वाली साइड पे आप compass को रखोगे और एक सेमी सर्कल बनाओगे। Semi circle is like this. ठीक है, ये सेमी सर्कल बनाया। अब जहाँ पे सेमी सर्कल और इस लाइन का इंटरसेक्शन पॉइंट है, यहाँ पे अपना compass फिर से रखोगे और फर्स्ट आर्क इस सेमी सर्कल के ऊपर लगाओगे। ये जो फर्स्ट आर्क है ये रिप्रेजेंट करेगी 60 डिग्री। तो अगर मैं इसको ज्वाइन कर देती हूँ तो ये मेरा एंगल हो गया 60 डिग्री। ठीक है, अब ये compass उतना ही खुला रखना है, इसको चेंज नहीं करना, यानी कि जितने से मैंने ये सेमी सर्कल बनाया था ये compass उतना ही रहेगा। 60 डिग्री के ऊपर रखकर अगर आप फिर से एक और आर्क लगाते हो सेमी सर्कल के ऊपर तो ये आपको देगा 120 डिग्रीज, यानी 60 प्लस 60। तो अगर मैं इस आर्क को और इस सेंटर पॉइंट को ज्वाइन कर देती हूँ तो मुझे क्या मिलेगा, this is 120 degree, ये पूरा 120 डिग्री। अब फिर से फर्दर मैं इस 120 डिग्री आर्क के ऊपर अपना compass रख के फिर से सेमी सर्कल पे एक और आर्क लगा रही हूँ, तो फिर से ये मैं 60 डिग्री ऐड कर रही हूँ। ठीक है, ये जो एरिया है ये 60 डिग्री फिर से ऐड हो रहा है। तो 60 60 60 will give you 180 degrees. तो अगर मैं इस आर्क को और ये जो सेंटर पॉइंट है इसको ज्वाइन करूँगी तो ये मैं देखूँगी कि बिल्कुल स्ट्रेट लाइन बनेगी and this will be 180 degrees. ठीक है, ओके। अब आगे देखते हैं, मेरे तीन angles हो गए हैं, 60 degree, 120 degree and 180 degree, ये हमने सीख लिए हैं। अब देखो ध्यान से, 0 और 60 डिग्री के बीच में आता है 30 डिग्रीज, बिल्कुल सेंटर में। ठीक है, तो ये मुझे पता है कि मेरा ये 0 डिग्री है एंड this is 60 degree. मैं इसको अगर बाइसेक्ट कर दूं, इस एरिया को अगर मैं बाइसेक्ट कर दूं, बाइसेक्ट मतलब होता है इक्वल टू पार्ट्स में, दो बराबर भाग में डिवाइड कर दूं, तो मुझे 30 डिग्री का एंगल मिल जाएगा, यानी इसका आधा मिल जाएगा। तो मैं क्या करूँगी, वापस से compass को खोला और ये आपने एक आर्क लगाया, फिर से इधर से भी एक आर्क लगाया। ठीक है, यहाँ से तो 60 डिग्री से मैंने एक आर्क लगाया और यहाँ 0 डिग्री से एक आर्क लगाया। तो इस आर्क को मैं सेंटर पॉइंट से ज्वाइन करूँगी तो I will get 30 degrees. ये आपका ये एंगल जो है वो 30 डिग्री को रिप्रेजेंट कर रहा है, ठीक है। सेम वे मुझे 90 डिग्री का पता है। 90 डिग्री का के बारे में क्या पता है कि 60 और 120 के बीच में आता है, ठीक है। तो this is 60, this is 120। तो आपको क्या करना है, 60 और 120 के बीच में दोनों साइड से आर्क्स लगानी है, ठीक है। ये आर्क लगाया, जहाँ पे ये मिला मैं उसको ज्वाइन कर दूंगी बिल्कुल स्ट्रेट, ये मेरे को 90 डिग्री एंगल दे देगा, ठीक है। अब आगे देखते हैं 150 डिग्रीज। तो 120 और 180 के बीच में बिल्कुल 150 लाई करता है। तो this is 120, ये जो है, ये जो आर्क है ये 120 की है और ये जो है ये 180 की आर्क है। तो आप क्या करोगे, एक पॉइंट यहाँ से, एक आर्क जो है यहाँ से लगाना है, एक आर्क आपको यहाँ से लगाना है। दोनों को आप यहाँ पे ऐसे ज्वाइन कर दो, आपको मिल जाएगा 150 डिग्रीज, यानी कि ये वाला एंगल, ये पूरा आपका एंगल है 150 डिग्रीज। अब देखते हैं, मेरे ये तीन angles भी हो गए, मैंने इसको बाइसेक्ट करती गई और मुझे ये angles भी मिल गए। अब देखते हैं 15 degree, 45 degree, 75 degree, 105, ये सब कैसे बनाओगे। तो 0 और 30 के बिल्कुल मिड में आता है 15 डिग्रीज। तो मुझे पता है this is 0 and this is 30, ये 0 का पॉइंट है और ये 30 का पॉइंट है। तो 0 के पॉइंट से एक आर्क लगाएंगे, यानी 0 पॉइंट से एक आर्क लगाएंगे और 30 के पॉइंट से एक आर्क लगाएंगे। तो ये जो दोनों आर्क जहाँ इंटरसेक्ट करेगी उसको मैं ज्वाइन कर दूंगी सेंटर से। तो ये जो मेरा, ये जो लाइन है ये रिप्रेजेंट कर रही है 30 डिग्रीज को, सॉरी 15 डिग्रीज को, ठीक है। ये बन गया 15 का एंगल। अब सेम वे मुझे 45 बनाना है। 45 कैसे बनता है? 45 देखो 30 और 60 के बिल्कुल सेंटर में है। 30 में 15 प्लस करो, 60 से 15 माइनस करो, 45 मिलेगा। तो दोनों के सेंटर में है, यानी अब देखो ये आपकी 30 डिग्री की लाइन है, this is 30 degree and this is 60 degree. इन दोनों का ये जो पॉइंट ऑफ इंटरसेक्शन है 60 डिग्री ये रहा और 30 डिग्री ये रहा, ठीक है। मैं थोड़ा सा डार्क कर रही हूँ, ओके। तो इन दोनों को आप फिर से बाइसेक्ट करोगे तो ये यहाँ पे एक यहाँ से एक आर्क और एक 60 डिग्री से आर्क, तो आपको ये जो ये पॉइंट ऑफ इंटरसेक्शन मिला ये आपको सेंटर से मिलाना है, ठीक है। तो ये जो एंगल मिलेगा आपको, this angle is 45 degrees. Same way अगर आपको 75 बनाना है तो आप 60 और 90, यानी कि 60 ये वाला पॉइंट है, ये वाला, और 90 आपका ये है, ठीक है। इन दोनों पे compass रख के आपको यहाँ आर्क लगानी है और जो भी पॉइंट ऑफ इंटरसेक्शन है उसको मिलाना है। सिमिलरली 105, 90 और 120 के बीच में बनेगा, यानी ये और ये वाला पॉइंट आपको लेना है। अगर 135 बनाना है तो 120 एंड 150 के बीच में बनेगा। तो 150 कहाँ पे है, ये रहा, 120 कहाँ पे है, ये रहा। तो यहाँ से compass इधर, यहाँ से compass इधर एंड मैच कर दो, ठीक है। सेम वे 165, 150 और 180 के बीच में बनेगा।
इसके अलावा आप और भी angles बना सकते हो, पर वो पॉइंट में आ जाएंगे। तो हम यहाँ क्या पैटर्न देख रहे हैं, एक पैटर्न है जिसमें सारे एंगल जो है 15 के मल्टीपल्स में ही बन रहे हैं। तो 15 की टेबल है ये जो चल रही है, 0, 15, 30, 45, 60, 75। तो 15 15 के मल्टीपल्स में ही आप angles को कंस्ट्रक्ट कर पा रहे हो। इसके अलावा अगर कोई आपको नंबर मिलता है तो आपको construction आप उसकी पॉसिबल नहीं है, आप नहीं कर सकते हो। तो इतने ही angles को आप बनाना अच्छे से सीखो, प्रैक्टिस करो, ये आपको बहुत काम आएगा आपके practical geometry वाले चैप्टर में। तो जितनी प्रैक्टिस करोगे उतना उतना मज़ा आएगा इसको करने में। I hope ये आपको क्लियर हुआ होगा।